प्रदेश की तीन राज्यसभा सीटों पर होने वाले चुनाव को लेकर bjp और congress रणनीति बनाने में जुट गई है। दोनों ही पार्टियाँ राज्यसभा चुनाव में निर्दलीय विधायकों के समर्थन का दावा कर रही है। तो वहीं उपनेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ ने इस पर कहा कि bjp और आरएलपी विधायक लामबंद है और हमें बिल्कुल आशंका नहीं है कि वो पार्टी के खिलाफ जाएँगे। ऐसे में जल्द ही राजधानी Jaipur में विधायकों को मतदान का प्रशिक्षण दिया जाएगा। इस दौरान राठौड़ ने कहा कि congress पार्टी में राज्यसभा चुनावों को लेकर अफरा तफरी मची हुई है और congress में जो मनमुटाव है, उससे राज्यसभा चुनाव में कोई भी परिणाम आ सकते हैं। राठौड़ ने यह भी कहा कि भले हमारे पास संख्या बल कम हो, लेकिन हमारी विचारधारा से मेल रखने वाले निर्दलीय विधायक हमारे साथ हैं।
भारतीय जनता पार्टी विधायक दल और राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के विधायक लामबंद है। हमें बिल्कुल आशंका नहीं कि हमारा एक भी विधायक पार्टी के निर्देशों का उल्लंघन करे, इसलिए निश्चित समय पर हमारे विधायक राजधानी में आएँगे, हम उन्हें वोट देने के लिए प्रशिक्षित भी करेंगे और उसके बाद वोट हो जाएगा। राज्यसभा का चुनाव गणित का चुनाव है और इसके अंदर चूंकि चुने हुए विधायक वोट देते हैं, इसलिए संख्या सामने है। congress में अफरा तफरी मची हुई है। congress के अंदर जिस प्रकार का मन मुटाव है, मैं समझता हूं उसके कोई परिणाम निकले तो मैं कह नहीं सकता। बाकी गणित का खेल है। भारतीय जनता पार्टी के साथ हमारे जितने विधायक हैं, तिहत्तर हमारे विधायक है, दो आरएलपी के हैं पिचहत्तर, और उसके बाद हमारे विचारों से मन बनाने वाले निर्दलीय विधायक, समय का, समय के बाद पता लगेगा कौन कितना पानी में। कोई करारी हार नहीं। हमारे पास जो संख्या बल है उसके अनुसार हमारे प्रथम वरीयता के उम्मीदवार राजेंद्र जी गहलोत और दूसरी वरीयता के उम्मीदवार ओंकार सिंह जी रहेंगे। और निश्चित तौर पर ये लोकतांत्रिक युद्ध है। युद्ध के अंदर जितना हमारा समर्थ्य होगा उसके साथ हम मुकाबला कर रहे हैं, परिणाम सामने आ जाएंगे।